नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081, आज ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की Navami Tithi और दिन शनिवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 1 जून सन 2024। Navami Tithi शनिवार सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद दसवीं तिथि लग जाएगी। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। हरियाणा एसएससी से पास चालक की स्वास्थ्य सेवाओं में होंगे भर्ती। हरियाणा स्वास्थ्य विभाग ने किया परिवहन सेवा नियमों में संशोधन। हरियाणा सरकार को हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा। सरकारी नौकरियों में पांच नंबर का आरक्षण हुआ खारिज। बारह हजार युवा हटाए जाएंगे। ग्रुप सी और ग्रुप डी भर्ती एग्जाम दोबारा से होंगे। ट्रिपल पी में सुधारी गई ढाई लाख आवेदकों की खामियां, तो वहीं पैंतालीस हजार अभी भी कतार में लगे हैं। चार जून के बाद चलेगा सुधार अभियान। हरियाणा लोकसभा चुनाव में कांग्रेस चार तो बीजेपी तीन सीटों पर मान रही है पक्की जीत, बाकी पर कबूली कड़ी टक्कर की बात। हरियाणा में चुनाव के रिजल्ट से पहले बीजेपी में मची हलचल, बागियों की लिस्ट तैयार, एमपी व एमएलए के साथ अफसर भी शामिल। हरियाणा में आईटीआई में दाखिले के लिए सात जून से कर पाएंगे आवेदन, एडमिशन के लिए जारी हुआ नोटिफिकेशन। अग्निवीर भर्ती की कॉमन प्रवेश परीक्षा का परिणाम घोषित, आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं रिजल्ट। भिवानी में मतगणना केंद्र के पांच किलोमीटर में रेड जोन घोषित, नहीं उड़ सकेंगे ड्रोन, हथियारों पर लगी रोक, धारा एक सौ चौवालीस लागू। हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय में दाखिला तारीख बढ़ी, स्नातकोत्तर पाठ्यक्रमों में ऑनलाइन पंजीकरण अब पंद्रह जून तक, तो वहीं चौदह सौ बयासी सीटें उपलब्ध हैं। हरियाणा में जाम छलकाना होगा महंगा, बियर समेत देसी और अंग्रेजी शराब की बढ़ेंगी कीमतें। लोकसभा चुनाव 2024 के सातवें और अंतिम फेज में शनिवार यानी 1 जून आज सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन सीटों पर वोटिंग होगी। वाराणसी से पीएम मोदी मैदान में। चीन ने सिक्किम से 150 किलोमीटर दूर तैनात किए फाइटर जेट्स, सैटेलाइट इमेज से हुआ खुलासा, साढ़े पाँच हजार किलोमीटर तक है इसकी रेंज। पोर्न स्टार केस में अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप सभी चौंतीस मामलों में दोषी करार दिए गए। सजा पर सुनवाई 11 जुलाई को होगी। राष्ट्रपति पद पर रहे पहले व्यक्ति जो दोषी पाए गए हैं। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा वासी आजकल जबरदस्त गर्मी का सामना कर रहे हैं। लगातार 18 दिनों से प्रदेश में लू चल रही है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो मई 2002 के बाद ऐसा पहली बार हुआ है कि मई के महीने में लगातार 18 दिन लू का सामना करना पड़ा हो। आमजन का जीना मुश्किल हो चुका है। 13 मई से लगातार दिन का अधिकतम पारा 40 डिग्री सेल्सियस के आंकड़े को पार कर चुका है, तो कई जगह पर तापमान 45 से लेकर 50 डिग्री सेल्सियस भी पहुंच चुका है। हिसार स्थित हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के मौसम विज्ञान विभाग ने बताया कि प्रदेश में आज यानी एक तारीख से लेकर तीन जून के बीच कई इलाकों में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। इन जिलों में पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, करनाल और पानीपत जिले शामिल हैं। इसके अलावा बाकी जिलों की बात करें तो इनमें थोड़ी बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। भीषण गर्मी को देखते हुए राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से लू से बचाव के लिए एडवाइजरी जारी की गई है। लोगों को घर से बाहर निकलते समय सावधानी बरतने तो वहीं बच्चों और बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखने की अपील की गई है।
अगर आप बेरोजगार हैं और इन दिनों अपने लिए नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो आपको बता दें कि भारतीय प्रेस परिषद दिल्ली यानी पीसीआई की तरफ से सहायक अनुभाग अधिकारी के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इन पदों के लिए महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक है वह भारतीय डाक के माध्यम से अपने आवेदन भेज सकते हैं। सहायक अनुभाग अधिकारी आवेदक के लिए स्नातक पास होने चाहिए तथा चुने गए उम्मीदवारों को कंप्यूटर पर टाइपिंग परीक्षा पास करनी होगी। उम्मीदवारों को आवेदन शुल्क का भुगतान सौ रुपए के बैंक ड्राफ्ट से करना होगा। वहीं महिला आवेदकों को शुल्क भुगतान में पूर्णतः छूट दी गई है। न्यूनतम आयु 20 वर्ष और अधिकतम आयु 30 वर्ष निर्धारित की गई है। आवेदन करने की आखिरी तारीख 1 जुलाई 2024 है। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें। हरियाणा स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपने परिवहन सेवा के नियमों को संशोधित किया गया है। नए संशोधन के अनुसार सीधी भर्ती के तहत चालक मैट्रिक पास होने चाहिए तथा उनके पास कम से कम तीन वर्ष का पुराना हल्का या फिर भारी वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी की तरफ से आयोजित चालक परीक्षा पास होनी चाहिए। आवेदक की आंखों की रोशनी दुरुस्त होनी चाहिए। वहीं मैट्रिक में एक विषय के रूप में हिंदी या फिर संस्कृत विषय होना चाहिए। वहीं उच्चतर शिक्षा में एक विषय के रूप में हिंदी भी होना चाहिए। वहीं पदोन्नति के तहत भर्ती होने वाले ड्राइवरों को मैट्रिक पास व तीन वर्ष पुराना हल्का भारी वैध ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। कैटेगरी सी व कैटेगरी डी कर्मचारी के तौर पर तीन वर्ष का अनुभव या विभाग की तरफ से आयोजित चालक परीक्षा पास होनी चाहिए। वहीं उम्र सीमा की बात करें तो उम्र पचास वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। जैसा कि आप सब जानते हैं, हरियाणा में सरकारी भर्तियां लंबे समय से अटकी हुई हैं। कोई भी भर्ती पूरी नहीं हो पा रही है। सभी भर्तियों पर विभिन्न प्रकार के केस लगे हुए हैं। युवाओं की तरफ से लंबे समय से मांग की जा रही थी कि उनकी भर्तियों को पूरा किया जाए। इसके लिए युवा जगह जगह जाकर प्रदर्शन भी कर रहे थे। लेकिन पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने सरकार को एक बड़ा झटका दे दिया है। हाईकोर्ट ने सरकारी नौकरियों में सामाजिक व आर्थिक आधार पर दिए जाने वाले आरक्षण को असंवैधानिक करार दिया है। इस आरक्षण के तहत जिस भी परिवार के कोई भी सदस्य सरकारी नौकरी पर न हो और परिवार की आमदनी एक लाख अस्सी हजार रुपए से कम हो तो ऐसे परिवार से आने वाले आवेदक को सामाजिक व आर्थिक आधार पर पांच अतिरिक्त अंकों का लाभ देने का प्रावधान किया गया था। हाईकोर्ट ने सामाजिक व आर्थिक आधार पर आरक्षण को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए नियुक्तों को रोक दिया था। हाईकोर्ट ने इस मामले में अपना फैसला सुनाते हुए साफ साफ कर दिया है कि सामाजिक व आर्थिक आधार पर आरक्षण का फैसला संविधान के अनुरूप नहीं है। इस प्रावधान को रद्द करते हुए याचिका का निपटारा किया गया है। याचिका के निपटारे के साथ ही प्रदेश में हजारों नियुक्तियों का रास्ता अब साफ हो चुका है। हाईकोर्ट के इस निर्णय से हरियाणा में ग्रुप सी और ग्रुप डी के अतिरिक्त टीजीटी भर्ती भी प्रभावित होगी। इन भर्तियों में अब पांच नंबर का फायदा नहीं मिलेगा। वहीं नंबरों के आधार पर जिन भर्तियों में नियुक्तियां मिल चुकी हैं उन पर भी दोबारा परीक्षा होना संभावित है। पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट रविंद्र डूल ने कहा कि सरकारी नौकरी में सामाजिक व आर्थिक के पांच अंक दिए जाने वाले फैसले को हाईकोर्ट ने कैंसिल कर दिया है। हरियाणा में दो हजार सत्रह में जो भी भर्तियां हो रही है, हाईकोर्ट का यह फैसला उन पर भी लागू माना जाएगा। हाईकोर्ट ने यह भी माना है कि सरकार का यह फैसला आर्टिकल चौदह का वायलेशन करता है, यह पूरी तरह से संविधान के विरुद्ध है। उन्होंने यह भी बताया कि दो हज़ार उन्नीस से पहले जो भी युवा नौकरी लगे हैं उन्हें कोई भी खतरा नहीं है। हाईकोर्ट के इस फैसले से वो प्रभावित नहीं होंगे। वहीं सीईटी के तहत हाल ही में हुई भर्तियों में जो बारह हजार युवा नौकरी लगे हैं उन्हें हटाया जाएगा। अब जो भी ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियां हुई है उनके सभी ग्रुपों का एग्जाम दोबारा लेना होगा। हाईकोर्ट ने यह भी साफ कर दिया है कि सरकार को इसके लिए छह महीने का समय दिया गया है। जब तक ये प्रोसेस चलेगी तब तक किसी को भी हटाया नहीं जाएगा। हाईकोर्ट का कहना है कि पांच अंकों का लाभ किसी को भी नहीं दिया जाएगा और अब भर्तियां सिर्फ मेरिट आधार पर होंगी। अभी तक हरियाणा सरकार की ओर से परिवार पहचान पत्रों यानी ट्रिपल पी में कुल ढाई लाख आवेदकों की खामियों को ठीक किया जा चुका है। अभी भी पैंतालीस हजार से अधिक आवेदकों की समस्याएं जैसी की तैसी बनी हुई है। इनमें ज्यादातर मामले ट्रिपल पी में सालाना आय संशोधित कराने के हैं। इनको पहले वेरीफाई किया जाएगा, उसके बाद संशोधित किया जाता है। ज्यादा मामले सामने आने पर प्रदेश सरकार द्वारा गलतियों को ठीक कराने के लिए विशेष कैंप लगाने का भी फैसला लिया गया है। प्रदेश में संपन्न हुए लोकसभा चुनाव के नतीजे चार जून को घोषित होने के बाद आचार संहिता हट जाएगी। इसके बाद गलतियां सुधारने के लिए विशेष रूप से अभियान चलाया जाएगा, जो कि गांव और शहरों में शिविर लगाकर खामियों को सुधारा जाएगा। प्रदेश के गांव में पांच जून से शहरों में दस जून से विशेष शिविर लगाए जाएंगे। लोगों को ट्रिपल पी यानी परिवार पहचान पत्र को लेकर जो भी समस्याएं हैं उन सबको दूर किया जाएगा। कैंप के दौरान आय में गलती, रोजगार की गलती, नाम में गलती और फैमिली आईडी में नाम जोड़ने या फिर काटने से संबंधित सभी तरह की खामियों को ठीक किया जाएगा। हरियाणा में लोकसभा चुनाव संपन्न होने के बाद बीजेपी और कांग्रेस दोनों ने अपनी हार जीत का लेखा जोखा तैयार कर लिया है। हालांकि दोनों ही पार्टियां औपचारिक तौर पर 10 सीटों पर जीत का दावा ठोक रही हैं, लेकिन उनकी इंटरनल रिपोर्ट में चौंकाने वाले आंकड़े देखने को मिले हैं। बीजेपी को तीन तो वहीं कांग्रेस को चार सीटों पर जीत का भरोसा है। बाकी की सीटों पर दोनों की तरफ से ही टफ फाइट मिलने की बात बोली जा रही है। करनाल, हिसार और गुरुग्राम सीट पर भाजपा अपनी जीत तय मान रही है। इसका कारण यहाँ के उम्मीदवार हैं। करनाल से बीजेपी की तरफ से खुद पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर उम्मीदवार रहे हैं, तो वहीं हिसार से रणजीत सिंह चौटाला और गुरुग्राम से भाजपा के पांच बार के सांसद राव इंद्रजीत सिंह को टिकट दी गई। वहीं अंबाला, भिवानी महेंद्रगढ़, रोहतक, सोनीपत, सिरसा और फरीदाबाद और कुरुक्षेत्र से बीजेपी कांग्रेस से सीधी टक्कर मान रही है, लेकिन बीजेपी दावा कर रही है कि यहां भी वो जीत रही है, बेशक चाहे मार्जिन कम हो। वहीं कांग्रेस पार्टी भी चार सीटों पर अपनी जीत तय मान रही है। इनमें भिवानी महेंद्रगढ़, रोहतक, सोनीपत और सिरसा शामिल है। भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा क्षेत्र के लिए कांग्रेस की तरफ से राव दान सिंह, रोहतक से पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बेटे दीपेंद्र हुड्डा, सोनीपत से सतपाल ब्रह्मचारी और सिरसा से कुमारी शैलजा के कारण पार्टी अपनी जीत तय मान रही है। करनाल और गुरुग्राम पर कांग्रेस की इंटरनल रिपोर्ट अच्छी नहीं है, क्योंकि करनाल से कांग्रेस के युवा नेता दिव्यांशु बुद्धिराजा और करनाल और गुरुग्राम से राज बब्बर को टिकट दी गई थी। यहाँ पर कांग्रेस खुद को बीजेपी से पिछड़ता हुआ मान के चल रही है। वहीं फरीदाबाद, अंबाला और हिसार सीट पर कांग्रेस बीजेपी से टक्कर मान रही है। हरियाणा में लोकसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं। उसके बाद अलग अलग पार्टी के नेताओं द्वारा लगातार बयानबाजी का दौर जारी है। वहीं बीजेपी द्वारा अब बागियों की लिस्ट तैयार की जा रही है। सिरसा और सोनीपत की लिस्ट तैयार हो चुकी है और मुख्यमंत्री Nayab Saini के पास पहुंच भी चुकी है। बाकी आठ सीटों की रिपोर्ट रोहतक में होने वाली बैठक में दे दी जाएगी। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार माने तो इस लिस्ट में चौंकाने वाले खुलासे किए गए हैं। इनमें भाजपा सांसदों, विधायकों के अलावा लोकल अफसरों के नाम भी शामिल है। उम्मीदवारों द्वारा सौंपी गई लिस्ट में लिखा है कि इन बागियों ने चुनाव में पार्टी के साथ भीतरघात किया है। उन्होंने कांग्रेस के नेताओं के साथ मिलकर उनके एजेंट के रूप में काम किया है। सिरसा की बात करें तो यहाँ से बीजेपी उम्मीदवार डॉक्टर अशोक तंवर द्वारा पंद्रह व्यक्तियों की लिस्ट तैयार की गई है, जिन्होंने प्रचार अभियान के दौरान विपक्षी दलों का पक्ष लिया था। इनमें लोकल ऑफिसर, कर्मचारी, भाजपा नेता और यहाँ तक कि एक मौजूदा विधायक का नाम भी शामिल है। इस लिस्ट में एक नगर निगम अधिकारी, एक एक्शन, एक महिला कर्मचारी का नाम भी शामिल है। सोनीपत सीट की बात करें तो यहाँ से बीजेपी उम्मीदवार और विधायक मोहनलाल बड़ौली ने भीतरघातियों की लिस्ट के साथ भाजपा के नेताओं की वीडियो भी सौंपे हैं, जो कि कांग्रेस के लिए काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ ऐसे ऑडियो क्लिप भी भेजे गए हैं जिसमें भाजपा नेता ब्राह्मणों के बड़े नेताओं को कांग्रेस के पक्ष में वोट के लिए अपील कर रहे हैं। उनकी लिस्ट में सिटिंग भाजपा सांसद और उनके एक करीबी विधायक के अलावा नगर निगम, डीसी ऑफिस के कुछ अधिकारियों के नाम भी शामिल है। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार माने तो प्रदेश सरकार ने संकेत दिए हैं कि परिणाम घोषित होने के बाद चुनाव में सरकार के विरोध में एक्टिव रहे अधिकारियों और कर्मचारियों पर 10 जून तक कार्रवाई की जाएगी। अधिकारियों और कर्मचारियों के ट्रांसफर ऑर्डर की लंबी लिस्ट जारी की जाएगी। कांग्रेस को सपोर्ट करने वाले विधायकों की टिकट पर भी खतरा होगा, तो वहीं भीतरघाती नेता और पदाधिकारी के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। हरियाणा में जो भी विद्यार्थी आईटीआई में दाखिला लेना चाहते हैं उनकी प्रतीक्षा समाप्त हो चुकी है। हरियाणा में राजकीय व निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई में दाखिला को लेकर विद्यार्थियों का इंतजार अब खत्म हो गया है। आपको बता दें कि कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण निदेशालय ने एडमिशन के लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसके मुताबिक दाखिले के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन की प्रक्रिया सात जून से प्रारंभ होने जा रही है। जो भी स्टूडेंट्स दाखिला लेना चाहते हैं वे इक्कीस जून तक आवेदन कर सकते हैं। विद्यार्थी admission dot I T I Haryana dot G O V dot in पर दाखिले के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। विद्यार्थी के पास valid email ID, mobile number, परिवार पहचान पत्र और आधार नंबर होना अनिवार्य है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय यानी इग्नू के कृषि विद्यालय में एक नया कोर्स शुरू किया जा रहा है। विश्वविद्यालय की तरफ से एग्रीकल्चर कॉस्ट मैनेजमेंट में डिप्लोमा यानी डीएसीएम शुरू किया गया है। आने वाले शैक्षणिक सत्र से इस कोर्स में एडमिशन दिया जाएगा। यह कोर्स एक साल का होगा। कोर्स अंग्रेजी भाषा में संचालित होगा। छात्र कोई अन्य दूसरी भाषा नहीं चुन सकते हैं, यानी कि दाखिला लेने वाले स्टूडेंट सिर्फ अंग्रेजी में पेपर दे सकेंगे। इस कोर्स के लिए किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं पास करने वाले स्टूडेंट्स आवेदन कर सकते हैं। कोर्स में कॉस्ट मैनेजमेंट, कृषि उत्पादकता कैसे बढ़ाई जाए, फसल की खेती, पशुपालन, वित्तीय नियोजन, संसाधनों का उचित आवंटन, जोखिम प्रबंधन से संबंधित रणनीतिक और सही निर्णय कैसे लिए जाएं जैसे विषयों को शामिल किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत पाठ्यक्रम शुल्क छह हजार दो सौ रूपए रखा गया है। छात्रों को दाखिले के समय रजिस्ट्रेशन फीस और डेवलपमेंट फीस भी देनी होगी। यह कोर्स कृषि विद्यालय से संबंध ऑनलाइन मोड में संचालित होगा। यह एक डिस्टेंस पाठ्यक्रम है और स्टूडेंट्स घर पर ही रहकर पढ़ाई कर पाएंगे। भारतीय सेना की अंबाला जोन में हुई अग्निवीर भर्ती के कॉमन प्रवेश परीक्षा के रिजल्ट की घोषणा हो चुकी है। अब भर्ती के दूसरे चरण की प्रक्रिया की शुरुआत होगी। जो भी उम्मीदवार इन परीक्षा में शामिल हुए थे वे भारतीय सेना की वेबसाइट W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जाकर अपने परिणाम चेक कर सकते हैं। भारतीय सेना के भर्ती निदेशक अंबाला कर्नल वी एस पांडे ने जानकारी दी कि अग्निवीर जीडी, अग्निवीर क्लर्क और अग्निवीर टेक्निकल, तो वहीं अग्निवीर महिला एमपी और अग्निवीर ट्रेड्समैन पदों के लिए यह परीक्षा आयोजित करवाई गई थी। परीक्षा बाईस अप्रैल से लेकर तीन मई तक आयोजित की गई थी। अग्निवीर भर्ती की कॉमन प्रवेश परीक्षा कंप्यूटर आधारित करवाई गई थी। फिलहाल इस परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है। जिन भी उम्मीदवारों ने कॉमन परीक्षा पास की है उनको अब दूसरे चरण में शामिल किया गया है। अब भर्ती के दूसरे चरण की शुरुआत की जाएगी।
जाम छलकाने के शौकीन लोगों को अब शराब खरीदने के लिए पहले के मुकाबले ज्यादा पैसे खर्च करने होंगे। बता दें कि हरियाणा सरकार की नई आबकारी नीति यानी न्यू एक्साइज पॉलिसी में शराब की कीमतों में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि आबकारी एवं कराधान विभाग का जो वित्त वर्ष एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता था, वह अब दो हजार बीस इक्कीस में हुए कोरोना काल के बाद बारह जून से ग्यारह जून तक होने लगा है। नई आबकारी नीति में बियर की कीमत बीस रूपए और देसी शराब की बोतल का रेट पांच रूपए बढ़ जाएगा। अंग्रेजी और इम्पोर्टेड शराब पर पांच परसेंट अधिक देने होंगे। नई आबकारी नीति बारह जून से लागू हो जाएगी। ठेका लेने के लिए तीन साल की आईटीआर अब जरूरी कर दी गई है। रात बारह बजे तक के बाद ठेके खोलने के लिए भी सालाना बीस लाख रुपए फीस अलग से लगेगी। होटल व रेस्टोरेंट में लाइसेंसी बार धारक तीन ठेकों से अब शराब ले सकेंगे और तीनों अलग अलग लाइसेंस धारक होने चाहिए। शराब ठेके लेने के लिए आज यानी एक जून को विभागीय पोर्टल ओपन होने जा रहा है, जहां इच्छुक लाइसेंस धारक प्रक्रिया और नियम पूर्ण करके आवेदन कर पाएंगे। हरियाणा के महेंद्रगढ़ में हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय के शैक्षणिक सत्र 2024-25 के अंतर्गत स्नातकोत्तर व पीजी डिप्लोमा कार्यक्रम में दाखिले के लिए पंजीकरण की तिथि 31 मई से बढ़ाकर अब 15 जून कर दी गई है। इसके साथ ही पंजीकरण में संशोधन हेतु आगामी 16 जून से लेकर 18 जून 2024 तक करेक्शन विंडो अभ्यर्थियों के लिए खुली रहेगी। विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार ने कहा कि विश्वविद्यालय में दाखिले के लिए इच्छुक अभ्यर्थी बढ़ी हुई तारीख के माध्यम से लाभान्वित होंगे। स्नातकोत्तर व पीजी डिप्लोमा कार्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा के परिणाम घोषित होने के पश्चात विश्वविद्यालय में दाखिला लेने के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन पंजीकरण की प्रक्रिया की तिथि इकतीस मई 2024 से बढ़ाकर अब 15 जून 2024 कर दी गई है। इसके साथ साथ अभ्यर्थियों की सुविधा हेतु 16 जून से लेकर 18 जून 2024 तक करेक्शन विंडो भी अभ्यर्थियों के लिए खुली रहेगी। स्नातकोत्तर व पीजी डिप्लोमा के इकतालीस कार्यक्रमों के अंतर्गत कुल मिलाकर चौदह सौ बयासी सीटें उपलब्ध हैं। उत्तर भारत में शुक्रवार को गर्मी और लू का कहर जारी रहा। हालांकि कई इलाकों में पारा में दो से छह डिग्री सेल्सियस की गिरावट देखने को मिली है। लू और गर्मी की वजह से देश में तीन सौ तीन से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं। आईएमडी ने शनिवार यानी एक जून के लिए देश में कहीं भी हीटवेव का रेड अलर्ट जारी नहीं किया है, यानी आज कहीं पर भी हीटवेव नहीं होगा। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, दिल्ली, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ अगले पांच दिन का तापमान मौजूदा तापमान से दो से छह डिग्री सेल्सियस कम रह सकता है। तो वहीं गुरुवार यानी तीस मई को मानसून केरल पहुंच गया। इसी के साथ अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर और असम में भी मानसून की एंट्री हो चुकी है। तो वहीं दिल्ली में मानसून सत्ताईस जून तक आने का अनुमान है। इस बार मानसून पूर्वानुमान से एक दिन पहले आया है। मानसून जल्दी आने का कारण है रेमल साइक्लोन, जो कि छब्बीस मई को पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में आया था। हरियाणा में शुक्रवार रात से मौसम में बदलाव हो सकता है। राजस्थान से आने वाली दक्षिण पश्चिमी हवाएं हरियाणा में प्रवेश करने वाली पूर्वी हवाओं में बदल जाएंगी। इससे तापमान में गिरावट आएगी। तो वहीं एक जून यानी आज से हरियाणा में बारिश के आसार भी जताए गए हैं। हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन भारतीय शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली है। सेंसेक्स पिचहत्तर अंक की तेजी के साथ तिहत्तर हजार नौ सौ इकसठ के स्तर पर क्लोज हुआ। तो वहीं निफ्टी में भी बयालीस अंकों की तेजी दिखाई दी और ये बाईस हजार पाँच सौ तीस के स्तर पर क्लोज हुआ। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से सत्रह में तेजी और तेरह में गिरावट देखने को मिली है। अडानी ग्रुप के सभी दस शेयरों में तेजी रही है। बाईस कैरेट के दस ग्राम सोने की कीमत छियासठ हजार आठ सौ पचास रुपए प्रति दस ग्राम पहुंच गई है और चौबीस कैरेट सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ दस रुपए प्रति दस ग्राम शामिल है। वहीं एक किलोग्राम चांदी के भाव की बात करें तो पिचानवे हजार पाँच सौ रुपए पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही।
देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।